वर्धा रोड का डबल डेकर ब्रिज और मनीष नगर रॉब की तैयार अंतिम चरण में है। बहुत ही जल्द आने वाले दिनों में डबल डेकर और मनीष नगर रॉब जल्द ही शुरू होने की जानकारी मेट्रो के अधिकारियों द्वारा दी गई है। चार सौ एक करोड़ का यह प्रोजेक्ट नागपुर वासियों के लिए यातायात के लिए सुविधाजनक रहने वाला है। पेश है हमारे संवाददाता संजय मिरेन की ये रिपोर्ट। नागपुर शहर का विस्तार और विकास बड़ी ही गति से हो रहा है। नागपुर शहर एक ऐसा बनने जा रहा है जो बाहर से व्यक्ति आएगा तो शायद ही नागपुर को पहचान पाएगा। नागपुर में मेट्रो रेल, सीमेंट के सड़कें, पददीप और सड़क किनारे लगे सफेद लाइट्स, मेट्रो ब्रिज सबका ध्यान अपनी ओर आकर्षित कर रहे हैं। वर्धा रोड स्थित डबल डेकर ब्रिज और मनीष नगर का रॉब का काम अंतिम चरण में है। आने वाले एक माह के भीतर ये पूरा हो जाएगा और शहर के नागरिकों के लिए बढ़िया ब्रिज खुल जाएगा। इस ब्रिज और मनीष नगर के रॉब का निर्माण करते समय मनीष नगर के सत्रह मकानों की वजह से काफी दिक्कतें आई थी, लेकिन समझबूझ के साथ आखिरकार हल निकाला गया। इस पूरे डबल डेकर ब्रिज और मनीष नगर रॉब के लिए कुल चार सौ एक करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं। एन एच आई फंड और सी आर एफ फंड से यह बढ़िया ब्रिज बनाया गया है। मनीष नगर का यह रोप अंडर ब्रिज तकरीबन छह सौ मीटर का है, तो वही डबल डेकर ब्रिज तीन किलोमीटर चौदह मीटर का है। ऐसी जानकारी मेट्रो के अधिकारी अनिल कोकाटे और नरेश गुरबानी इन्होंने inbcn समक्ष दी है।
दर्शकों, इस समय में inbcn की टीम ऐसे ब्रिज पर है जहां पे मनीष नगर का आर ओ बी और ये डबल डेकर जो ब्रिज है इसका बहुत जल्दी उद्घाटन होने वाला है। आखिरकार ये जो कामकाज है किस तरह से चल रहा है, कितनी लागत इसको लगी है और क्या क्या स्पेशलिटी इस डबल डेकर ब्रिज की है, नागरिकों को इसका कितना फ़ायदा होने वाला है, क्या या और क्या बात होने वाली है, ये तमाम बातें जानने के लिए इस समय में मेट्रो के कुछ एग्जीक्यूटिव पर्सन्स हमारे साथ, ऑफिसर्स हमारे साथ में हैं। कोकाटे साहब है, गुरुबा गुरुबान सिंह साहब है, चलिए उनसे जानना चाहिए। सबसे पहले हम कोकाटे साहब की तरफ रुख करते हैं। कोकाटे साहब, ये बताइए कि जिस तरह से ये जो कामकाज चल रहा है, क्या आपको नहीं लगता कि काफ़ी लेट लतीफ़ी हुई है, समय के बहुत ज़्यादा समय हो गया इसको बनाने में?
आ, नहीं, थोड़ा बहुत काम इसमें डिले हुआ है। इसमें दो तीन रीज़न रहे हैं। अभी रिसेंटली तो इसमें कोविड का एक रीज़न रहा है, लेकिन उसके पहले भी हमें ये काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड काम है, तो रेलवे ब्लॉक्स वगैरह लेना और उसके पहले भी डिज़ाइन के कुछ इशू थे कि यहाँ पे इस जैसे कंजेस्टेड एरिया में जगह लेना, आ, ये एक बड़ा चैलेंज था। वो नागरिकों के सहयोग से काफ़ी इसको सॉल्व किया गया, लेकिन उसमें एक काफ़ी लंबा समय लगा और जगह जो हमें कम मिल रही थी उसकी वजह से हमें डिज़ाइन भी काफ़ी चेंज करने पड़े। ये actual project N H A I का है, तो एन एच ए आई के साथ बात करके हमें रीडिज़ाइन करना पड़ा, उस वजह से कुछ इसमें टाइम ज़रूर गया है, लेकिन अभी ये ऑलमोस्ट कंप्लीशन पे है। विद इन अ मंथ हम इस पूरे प्रोजेक्ट का कंप्लीशन हम एन एच ए आई को दे देंगे और उसके तुरंत बाद ये पब्लिक के लिए खुला हो जाएगा।
बिल्कुल कोकाटे साहब, जिस तरह से आपने कहा, मगर जो ग्यारह जो मकान थे मनीष नगर के, वो काफ़ी मतलब दिक्कतें आपको दे रही थी, तो उसको किस तरह से सॉल्व आउट किया, क्या उनको किस तरह से समझाया गया, क्या सोल्यूशन निकला था उस समय में?
जी, बहुत सारी आ, उस टाइम दिक्कतें चल रही थी, कुछ अल्टरनेट जगह भी ऑफर हो रही थी, चूँकि ये कई सालों से यहाँ पे सत्तर सत्तर साल से लोग रह रहे थे, तो इसमें फिर रीडिज़ाइन करके ही सोल्यूशन निकाला गया और इनके घर से सट के बिल्कुल सारे ये रोड जा रहे थे, तो उस टाइम हमने काफ़ी एक्स्ट्रा कंक्रीट इनके वॉल वगैरह बनवा के इनको पूरी सेफ्टी के साथ इनको एश्योर किया कि यहाँ पे ऐसा कोई भी हादसा या ऐसी कुछ चीज़ नहीं होने वाली है जो लोगों को डर था। और ऐसे ही पूरी चीज़ें जो हमने इनको बताई थी उसी एंगल से हमने यहाँ पे वर्क भी एग्जीक्यूट किया, तो लोगों का काफ़ी सहयोग रहा है।
तो कोकाटे साहब ने जिस तरह से बताया कि यहाँ पे लोगों का काफ़ी सहयोग रहा है, साथ लोगों ने दिया है। गुरबान सिंह अपने साथ दूसरे एग्जीक्यूटिव ऑफिसर है, उनसे भी जानना चाहेंगे। सर गुरबान सिंह साहब, ये बताएं कि जिस तरह से ये जो डबल डेकर जो ब्रिज बना गया, मगर एक वन वे का एक ऑप्शन रखा गया, आखिरकार वन वे का ऑप्शन क्यों रखा गया? क्योंकि नागपुर की जो तादाद है बहुत ज़्यादा बड़ी है, ऐसे में किस प्रकार के मतलब लोगों तो लोगों को दिक्कतें आ सकती है, ऐसे आपको लगता है?
नहीं, यहाँ पर जो है ओवरऑल पैसेंजर्स की सेफ्टी, ट्रैफिक की सेफ्टी को देखते हुए ये अरेंजमेंट किया गया है। और शुरू में जो है अपना are you B में जो है अपना उज्ज्वल नगर से लोग जो है मनीष नगर की तरफ जा पाएंगे और आर ओ बी में जो है मनीष नगर मनीष नगर से जो है उज्ज्वल नगर की तरफ जा पाएंगे। अरेंजमेंट
सर एन एच ए आई की तरफ से जिस प्रकार से ये जो बहुत बड़ी लागत से बनाया गया, तकरीबन कितना इसमें इन्वेस्टमेंट हुआ है और सी आर एफ फंड कितना मिला है, क्या कहना चाहोगे? पूरी तरह से कितनी कॉस्ट लगी इस ब्रिज, डबल डेकर ब्रिज और मनीष नगर के इस आर ओ बी को बनाने के लिए?
इसमें जो है आर ओ बी और are you B जो है दोनों मिला के करीबन नब्बे करोड़ का खर्च है और करीबन जो है तीन सौ दस करोड़ जो है एन एच ए आई में खर्च है, जो एन एच ए आई portion जो है डबल डेकर का उसमें उतना खर्च है। टोटल मिला के करीबन चार सौ करोड़ का खर्च है।
आने वाले दिनों में लोगों के लिए कितना राहत भरा होगा ये?
हाँ, ये काफ़ी राहत भरा होना चाहिए क्योंकि इससे जो है हमने जो डबल डेकर बनाया है उसमें काफ़ी उसकी विड्थ है, फोर लेन है और बीच में कहीं सिक्स लेन भी है, तो उसकी ट्रैफिक कैपेसिटी काफ़ी ज़्यादा है और लेवल ऑफ सर्विस जो है काफ़ी इम्प्रूव होगी इससे, मुझे लगता है नागपुर के नागपुर वासियों के लिए।
आप देख सकते हैं कि हमारे पीछे में जिस तरह से ये जो कामकाज चल रहा है, एक महीने के अंदर में ये ब्रिज जो है पूरी तरह से पब्लिक के लिए शुरू होने वाला है। ऐसे में अब सवाल यह है कि लोगों को इस बात का इंतज़ार है कि कब कब ये ब्रिज, ओवर ब्रिज जो डबल डेकर है ये शुरू होता है। डबल डेकर होने से एक फ़ायदा तो ज़रूर हो गया क्योंकि नागपुर का जो पॉपुलेशन है वो तकरीबन पचास लैक्स के आसपास है। पचास लैक्स यानी बहुत ज़्यादा बड़ी बात हो जाती है, बड़ी संख्या है। ऐसे में लोगों को आवागमन करने के लिए और यातायात को सुचारू रखने के लिए डबल डेकर ये एक संजीवनी का काम करने वाली है भविष्य में, यही कुछ कहना होगा। डबल डेकर से camera person camera person Virendra Khobragade के साथ संजय मीरा, INBCN news, Nagpur.